सो हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको Electric Bord Wiring करना सिखाऊंगा। एकदम इजी प्रोसेस के थ्रू होता है वायरिंग, एकदम सिंपल से भाषा में आपको समझाऊंगा। जो कि यहाँ पे आपके पास अगर चार पिन वाला होगा या फिर छः पिन वाला का आपके पास बोर्ड बोर्ड हो या फिर दस पिन वाला, कितने भी पिन क्यों ना हो दोस्तों, आपको ईजी में आपको इस वीडियो में आपको इसका वायरिंग समझाऊंगा एंड दिखाऊंगा। तो सिंपली देखिए दोस्तों, सबसे पहले ये चार वाला जो पिन है इसका समझा देता हूँ, उसके बाद छः वाला, उसके बाद दोस्तों दस वाला आपको समझाऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखते हो, यहाँ पे लिखा मतलब दिख रहा होगा आपको चार पिन बना हुआ है टोटल। यहाँ पे मेरा दो सॉकेट है एंड दो ऑफ ऑन स्विच है। सबसे पहले दोस्तों ये है हमारा जो कि फेस वाला वायर में यहाँ पे डायरेक्ट मोड़ा है, यहाँ पे मैं कट कर दूंगा तो हमारा दो वायर बन जाएगा। जो कि ये वाला फेस वाला वायर है। फेस वाला वायर दोस्तों आपको जितने आपके पास अगर दो स्विच है तो दो स्विच के नीचे वाले हिस्से में आएगा। अगर आपके पास तीन स्विच है तो आपको तीन स्विच के नीचे वाले हिस्से में लाना पड़ेगा। तो जैसे जैसे कि दोस्तों यहाँ पे मेरे पास तीन स्विच वाला है, इसमें मैं आपको दिखा देता हूँ। ये हमारा फेस वाला वायर है जो कि हमने तीनों नीचे वाले हिस्से में लगा दिया हूँ। ठीक है दोस्तों, अभी मैं आपके पास अगर जैसे इसमें देखिए दो, जैसे दो स्विच है तो मैं दोनों को लगा दिया हूँ, जो स्विच का नीचे वाले हिस्से में फेस को वायर को। एंड यहाँ से हमारा बचता है न्यूट्रल वाला वायर। कट करने से दूसरा जो वाला वायर है उसको दोस्तों हमें लगाना है, जो हमारा फाइव पिन सॉकेट या फिर टू पिन सॉकेट, ये दोनों सॉकेट के अंदर न्यूट्रल वाला जो पॉइंट है यहाँ पे एन लिखा होगा, वहाँ पे आपको लगाना है। आपके पास अगर तीन तीन स्विच है तो तीन सॉकेट है, तीन लगाना है। आपके पास अगर दस सॉकेट है आपको दस लगाना है। जैसे इसमें तीन था मैं दिखाया, इसमें देख सकते छः सॉकेट है, इसमें छः का वायर को कहाँ पे लगाया मैं आपको दिखा देता हूँ। सो जैसे कि यहाँ पे देखते हो ये हमारा जो कि सॉकेट है, यहाँ से मैं जो इसका निचले वाला हिस्सा है, या निचले वाला नहीं दोस्तों, वहाँ पे एन लिखा हुआ होता है, न्यूट्रल वाला जो वायर है इसको यहाँ पे लगाना है। सब जो सॉकेट है यानी जो टू पिन सॉकेट है वहाँ उसके नीचे आपको लगाना है। सो दोस्तों जैसे कि हम यहाँ पे लगा दिया हूँ छः के छः पॉइंट के, यहाँ पे आप देख सकते हो। आपके पास अगर चार है चार को लगाना है, आपके पास दस है तो दस दस टू पिन सॉकेट या फिर थ्री पिन सॉकेट के जो न्यूट्रल वाला वायर है वहाँ पे लगाना है। लगाने के बाद दोस्तों आपको फेस एंड न्यूट्रल का वायरिंग कंप्लीट हो चुका है। अभी कौन सा स्विच से आप कौन सा सॉकेट ऑपरेटिंग करना चाहते हैं यानी ऑन करना चाहते हो, जो कि हमें हमारा दो स्विच है, ये वाला स्विच से हम ये वाला ऑपरेटिंग करेंगे तो इसका जो एल है जो कि एल यानी लाइन है यहाँ पे लगाना है। एंड दूसरी बार दूसरा जो स्विच है उसका देख सकते हो यहाँ पे एक वायर है, वहाँ से जैसे कि इसका जो इससे यहाँ पे कनेक्ट करना है, जो कि यहाँ पे भी एल लिखा है, जो कि आपका टू पिन सॉकेट है। सिंपल सा दोस्तों ऐसे इसका वायरिंग होता है। अभी आपके पास अगर तीन वाला जो सॉरी आपके पास अगर छः वाला जो पिन है यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे हमने सब सिंपल से इसका फेस वाला वायर का कनेक्ट कर दिया हूँ स्विच के निचले वाले हिस्से में, देख सकते हो यहाँ पर है। एंड ये हमारा दोस्तों न्यूट्रल वाला वायर जो कि स्विच हमारे पास तीन है, तीन सॉकेट है, तीन सॉकेट के निचले वाले हिस्से में लगा दिया हूँ। अभी दोस्तों ये जो ये वाला जो स्विच है, इस स्विच से हम ये वाला जो सॉकेट है थ्री पिन सॉकेट को हमें ऑपरेटिंग करना चाहते हैं, तो यहाँ से यहाँ एक हमने वायर जो कि कनेक्ट कर दिया हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो।
यहाँ से यहाँ लिंक हुआ है। अभी दोस्तों दूसरा वाला जो स्विच है, ये वाला स्विच से हमने एक वायर लिंक कर दिया हूँ। स्विच ऑन करूँगा तो यहाँ से यहाँ पे सप्लाई आ जाएगा। तो हमारा जो दूसरा वाला सॉकेट है ये ऑन हो जाएगा, तीसरा वाला सॉकेट इस टाइप से ऑन हो जाएगा। तो जैसे कि हमने वायरिंग वायरिंग किया हूँ, ये वाला जो फाइव पिन का इसमें, ये वाला टू पिन का इसमें, एंड ये वाला जो स्विच का ये वाला। तो इस टाइप से हमारा वायरिंग जो कि कंप्लीट हो जाता है, एकदम परफेक्ट हमारा वायरिंग जो कि हो चुका है। अभी दोस्तों हमारे पास अगर छः वाला बोर्ड है, सॉरी आपके पास अगर दस पिन वाला बोर्ड है तो उसके अंदर कैसे वायरिंग होगा चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। सिंपल दोस्तों आपको एक दो वायर लेना है, जैसे कि फेज़ वाला और न्यूट्रल वाला। सो फेज़ वाला वायर को आपको सिंपल जो स्विच का जो वायर है यहाँ पे लगा लेना है। मेरे पास चार स्विच है टोटल, चारों स्विच के नीचे नीचे जो हिस्सा है वहाँ पे हमने लगा दिया। अभी दोस्तों हमारे पास बचता है न्यूट्रल वाला वायर। अभी हमें दोस्तों न्यूट्रल वाला वायर को लिंक करना है। जो हमारा five pin socket and two pin socket है उसका एन एन जो हिस्सा लिखा है न्यूट्रल वाला पॉइंट में एक एक वायर को इस टाइप से लिंक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों कौन सा स्विच से आप कौन सा सॉकेट को ऑपरेटिंग करना चाहते हैं, जैसे ये वाला सॉकेट के थ्रू ऑपरेटिंग करना ये वाला स्विच, तो यहाँ से यहाँ इसको लिंक हो गया, इसको यहाँ से लिंक हो गया। ये दोस्तों हमारा लाइन वाला सप्लाई जो कि मिल रहा है, एंड इससे ये वाला मैं स्विच ऑपरेटिंग करूँगा। तो ये वाला जो स्विच से ये वाला दो सॉकेट ऑपरेटिंग करूँगा, क्योंकि हमारे पास सॉकेट ज़्यादा है स्विच कम है। तो देखो इससे ये वाला लिंक कर दिया, उससे ये वाला लिंक। तो इस प्रोसेस के थ्रू हमारा जो कि वायरिंग कंप्लीट हो जाता है। और हाँ दोस्तों यहाँ पे जो कि हमारा एक वायर हमने नहीं लगाया हूँ, जो कि ये वाला स्विच से ये वाला एक वायर लिंक करूँगा तभी जाके ये वाला सॉकेट जो कि हमारा चलेगा। सो दोस्तों एकदम ईजी है इसका वायरिंग करना, आप चाहे तो दोबारा से वीडियो को देख सकते हो। सो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को वीडियो अगर पसंद आए तो एक लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों मेरा शॉप है, यहाँ पे अगर कुछ भी आपका इलेक्ट्रिकल के रिलेटेड डाउट या क्वेश्चन है आप कमेंट कर सकते हो, मैं उसके रिलेटेड वीडियो बना दूंगा। सो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखना।